है है dove면 रोज एर्टर चैनल में आप सभी का स्वाओत हैं बहुत दिनों से इस चैनल पे वीडियो अपंड़ोड नहीं हुई है करिवार महिने से इस चैनल पर कोई वीडिया अप्लोड नहीं हुई है तो कोई कारण ठा क्योंकि यह चैनल मेरी वाइफ का था और वाइफ अभी किसी कारण से बिजी है तो इस चैनल पर मैं ही अब वीडियो अप्लोड करूंगा और आज से ये वीडियो पहला वीडियो एस चैनल के उपर आई होप आप सभी को अच्छा लगे आज मैं आप लोग अपने इस वीडियो के धुरू प्रवाइट करने वाला हूं टोप 10 प्रीमियम कॉलिटी के कलर इफेक्क की लूप्स नाम से जाने जाते हैं और कलर लूक अप के नाम से ज सब्सक्राइब करने का बहुत सिंपल तरीका है मैं आपको बताने जा रहा हूं तो मैं इस लिंक को कर रहा हूं कॉपी आपको कॉपी नहीं करना है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन एरी में जाना है वहाँ पर आपको डाउनलोड के नाम से यह वाला लिंक मिल जाएगा तो आपको जस्ट क्लिक करना है तो क्लिक करने के बाद आपको कैसे डाउनलोड करना है वो मैं आपको बता रहा हूं तो मैं यहां से अपना ब्राउजर ओपन कर रहा इसके बाद यहाँ पर आ पको size दिखाये देगा, यहाँ पराई सकते हैं, और यह फाईल कब upload की गई है, और किसके through upload की गई है, आपको वो दिखाये देगा है, तो यह वीडियो मैं बना रहा हूँ, इसका link में ने रेड़ी नीकिया है, तो यह अभी जो action की फाईल है, यह इ दिखाए देंगे जो की 15 से 0 होते हैं जैसे आपका नमबर 0 होगा उसके बाद जो यहां पर बटन बना वारा रहा है आम नोटर रोबर का जस्त आपको इस पर क्लिक करना है तो इस पर मैं क्लिक कर रहा हूं तो आप यहां पर देख सकते हैं कि यह गॉल-गूल घुम रहा है उ शोजो स्रेट करो मेरे पास ट्राफिक लिट को को जो हो सकता हैं अब जी कर देताओं यहां पर नेक्स्राइब नेक्स्च बचनार के यहां पर उसके बाप देने के लिए को देने के लिए यहां intra वेरिफाइब बटन आगे है आपके बस डिरेक्ली वेरिफाइब आ जाएगा तो आप जब इसको वेरिफाइब दबाएगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि I am not a robot के सामने टिक कर निशान लग गया है टिक कर निशान लगते के साथ ही आपको यहाँ पर लिखा हुआ है क इसको प्रेस करना है तो बस सिंप्ल से स्कूर्ष करना आयामटेर रोबर्ट करना है आप को dunk partisan करना है क्लिक नहीं करना की आप को कोई अलग से now course नहींises preventing में में खुला करता है अगर आपके पास भी यह होगा तो आसे पूछे का डाउलोट के लिए पर तो करते हैं दाउलोट करने के बाद आपके इश्क्राइभ और करने के चक्रेश्र करने के आपके पस भी अगर ऐसा एहरर आ रहा है तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन एरी में मैं आपको विन्रा 32-bit और विन्रा 62-bit का लिंक दे दूँगा जिसको क्लिक करके आप डाउलोड करेंगे सिर्फ 2MB की फाइल है डाउलोड करके आप उसको इंस्टोल करेंगे त तो यह मेरी फाइल एक्सिट हो गई है बहुत चोटी सी फाइल है क्लिक करते के साथ एक्सिट्ट हो जाती है तो इस डेश्बोट को मैं कर दो बंद और जो मेरे एक्सिट हुआ हुआ है उस फोल्टर को उठाके मैं रखता हूं यहाँ आप यहाँ पर देख सकते हूं की फा फोटोशोप के वर्जन में यूज़ कर सकते हैं फोटोशोप CS 6 से लेकर फोटोशोप CC 22020 तक किसी वर्जन में आप उसको यूज़ कर सकते हैं तो मैं आज आप लोगो इस वाली फाइलों को फोटोशॉप CS 6 के अंदर उसर के दिखाऊँगा तो करना क्या है आपको यह साली फाइल स्लेट करनी है, जैसे मैं भी कर रहा हूं, अपने कीबोर्ट से control C दबाना है, या तो किसी फाइल के उपर right click करके, आपको copy कर लेना है, ये copy कर लिए है, उसके बाद आप अपने इस folder को कर देंगे minimize, उसको बाद आपको जाना है, माई computer में, ध्यान रहे, माई computer में जा करना ही पड़ेगा दरवाज आपको फाल नहीं दिखाए देगी तो क्लोस करने के बाद चलते हम लोग सी ड्राइब के अंदर सी ड्राइब में जाने के बाद आपका जहां पर फोटोशॉप इस ओला है प्रोग्राम फाइल या फिर पोग्राम फाइल तो हाँ पर जाएंगे तो मैं जा रहा हूँ जो आटकोर football लिखा आड़ जाओए पर अपर फोटो शोप नोगा तो तो इस वक्त मैं पेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि मैं आपको फिर भी शो कर देता हूं यहां पर मैं पर रिप्लेस्ट के लिए मांग रहे तो आपके पास एक की फोल्ट में पेस्ट करना होगा तो उसके बाद आप यहां से back करेंगे तो बार तीन बार program file पर आएंगे वापिस से उसके बाद यहां पर आपको दूसर जो program file आता है यहां पर देख लेंगे Photoshop CS6 का दो जगा फोल्टर बनता है एक यह 64 bit का बनता है एक वहां पर जो अभी डाली है हम लोगों ने फाइल वहां पर बनता है तो दोनों जगा आप फाइल पेस्ट कर देंगे ठीक है अगर Photoshop CS6 यूज़ कर रहे है तो अगर CC version यूज़ कर रहे है तो CC version का आपको इसी program file के अंदर मिलेगा अड़ोप के अंदर जाके यहां पर मिल जाएगा ठीक है तो यहां पर जो Photoshop CS6 लिख रहा है मैं उसको डबल क्लिक कर रहा हूं वापे से मैं preset पर जाओंगा प्रिशेट में जाने के बाद लूट के अंदर जाओंगा और इस आपको कुछ नहीं करना बन आपको फोटोशोप ऑपन करना तो मैं अपना उपन हो चुका है तो जब आपके पास Photoshop आपका उपन हो जाएगा यह सारा जो अपने फाइले को भी पेस्ट करिए उसके बाद आपको चाहिए आपकी एक इमेज जिसके उपर आप कलर एफेक्ट यूज करेंगे तो मैं यहां से अपना कोई भी डैमो की पिच्चर उपन कर र लोग आपको ऑपन कर सकते हैं तो कलर एफेक्ट जो अभी हम लोगने पेस्ट करें हैं उसको कहां से खोलना है उसके लिए हम लोग चाहेंगे अपने लेयर वाली पैनल पे उसके बाद नीचे आएंगे तो जहां पर आपको यहां पर दी जाएगा नाम से आपको इसको क्लि कर दिया क्लिक करने के बाद आपके पास ऐसा एक डेशबोड खुल जागा छोटा सा पैनल खुल जाएगा यहां पर आप देख सकते हैं लिखा होगा भी लुड़ फाइल तो यहां पर जो यह वाला एरो लगा हुआ है यह चोटा सा बॉक्स है आप इसो क्लिक करेंगे क्लि हुआ हुआ है तो आप देख सकते कि यहां पर फोटू चेंज हो गई है तो यहां पर मैं आपको डिसेब्ल अकूट करके दिखाता हूं आप देख सकते कि फोटो में changes हो गए हैं तो इसको मैं रहने देता हूँ और यहां से वापिस से मैं जा रहा हूं इसी जगहा पे जो मेरा पहला था मैंने वापिस से पहले पर खली किया था कुछ ऐसा एक्षन दिया था कि आपकी फाइले ब्लू हो जाती थी जितना पर गिरीन कलर था ब्लू हो जाते थी लेकिन यह जो कलर आ रहा है यह आपका इसका ब्लू आ गया यह बहुत अच्छा बहुत प्यारा लग रहा है इसको थोड़ा सा कंट्रास्ट कर देंगा तो प्याइब बहुत बढ़िया हो जाएगा तो मैं सको एक sip or नीचे कर रहा हूं अपने कीबोर से आप देक सकते हैं यहां पर चेहरे का कलर और रिख सकते हैं फिंक एफ्रेक्ट आ गया यहां से मेरा लुकॉप खतम हो गया तो यहां पर मेरा सारी लुकॉप आपको दिखा दिया दस की दस ठीक है तो आप अपने साब इसके सको यूज़ कर सकते हैं यह बहुत बहुत ही इजी था और बहुत ही सिंपल था यह आपको बहुत साई लोगों तो अलड़ी पता हुआ कि यह 3D लूट्स क्या होता है अगर नहीं पता तो मैंने आपको बता आज आप क्लियर होगी होगी इस चीज़ से तो आने वाल टैम पे मैं आपको ऐसे वीडियो बहुत चालू करने वाला हूं जैसे कि फोटोशॉप से रिलेटेड और पेजमेकर से रिलेटेड उसके बाद आपके वीडियो मिक्सिंग क्लासे चालू होगी जिसके अंदर मैं आपको प्रीमियम प्रोश सिखाऊंगा आपको एडियस सिखाऊंगा आपको आफ्ट एफेक्ट बनाते हैं घर के जमीनों के या तो फिर आपको एक होटल बनातों होटल जो मॉडल बनाये जाता है पहले तो वह सब कैसे बनाया जाता है तो वह सारी सीज में आपको step by step class देने वालों अपने इसी चैनल के उपर जो मेरी classes चलेगी वो एक से 15 दिन तक चलेगी आपको एक से 15 दिन तक एक software की पूरी class में दूँगा उस मैं पूरी कोशिश करूँगा अच्छी रंग सा समझाने के लिए अगर आप सोच रहे कोई भी course करने के लिए तो इससे certificate भी मैं आपको प्रोवाइट करवाँगा लेकिन certificate बात की बात है पहले मैं वीडियो डालूँ आप उसको देखें और आप उसको सीखें ठीक है certificate तो देखा जाएगा बात में तो गाइस अगर आप लोगो यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीस इसको लाइक जिरू कर देंगे तो गाइस मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पर